नमस्कार, मैं आर डी भारती और आप देख रहे हैं bihari sultan channel. आज पूरा देश एक ही चर्चा के पीछे है कि दस परसेंट सवर्णों का आरक्षण। हर चौक चौराहे पर एक ही चर्चा हो रही है, दस परसेंट सवर्णों का आरक्षण। लोकसभा में बिल पास होगा, राज्यसभा में भी बिल जाएगा और यह बिल पास होगा क्योंकि सभी दल इसमें समर्थन कर रहे हैं, बशर्ते कि कम्युनिस्ट पार्टी केवल विरोध जताएगी। सबसे बड़ी बात यह है कि सवर्ण कौन और गरीब की क्या परिभाषा होगी। सबसे बड़ी बात यह है कि बहुजन समाज को इससे बहुत बड़ी राहत मिलने वाली है। इसलिए जितने भी दलित नेता हैं, रामविलास पासवान हो, Chirag paswan हो, Udit raj जी हो अथवा Ramdas athawale जी हो, सब बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं कि किसी तरह यह बिल पास हो जाए। सबसे बड़ी बात यह कह रहा हूं मैं आपसे कि सवर्ण की परिभाषा यह कही गई है कि उनचास पॉइंट पांच परसेंट आरक्षण के बाद जो लोग बचते हैं वह सवर्ण है। रही बात ये कि गरीब कौन होगा, तो सरकार ने एक पैरामीटर बना दिया कि साल भर में आठ लाख रुपए से जो कम इनकम करता हो, जिसकी आमदनी आठ लाख रुपए से कम हो, अथवा जोत का जमीन तीन बीघा या पांच हेक्टेयर से कम हो, अथवा निगम के अंदर शहरों में एक सौ नौ गज जगह आवास की उससे कम हो, उसे हम गरीब मानते हैं। चलिए दस परसेंट जो सवर्णों का आरक्षण है, इसे सवर्ण समाज तो खुश हो रहा होगा, परंतु बहुजन समाज में एक बहुत बड़ी राहत आई है। सबसे बड़ी बात यह है कि देश के अंदर आरक्षण की राजनीति, आरक्षण और जाति के नाम पर नए नए नेता उभर रहे थे। कहीं पे जाट आरक्षण तो कहीं पे गुजर आरक्षण, कहीं पे पटेल आरक्षण। हार्दिक पटेल जो गुजरात में राजनीति में आए, पूरे गुजरात को हिला दिया, आखिर उनकी क्या उपलब्धि थी? केवल इसलिए कि पटेल समाज को आरक्षण दे दो। जाट आरक्षण, गुजर आरक्षण, जिन्होंने बड़ी बड़ी वारदातें की, हाईवे जाम कर दिया, बहुत तरह की घटनाएं हुई, यह देश को बहुत पीछे ले जा रहा था। अब गरीब के नाम पे हर जाति कवर हो जाएगी। बहुजन समाज में जो कई बार उन्माद पैदा किया गया अपने नेताओं के द्वारा, केवल जाति और आरक्षण के नाम पर, आप समझ रहे होंगे कि हमारा बहुजन समाज दो मोर्चे पर लड़ रहा है, सभ्यता से और सत्ता से। सभ्यता ने बहुजन समाज को आखिरी पायदान पर रखा। मंदिर में पूजा हम करेंगे, तुम तो मंदिर का सीढ़ियां धोओगे, ये कहा गया, और सत्ता में कठपुतली बनाकर रखा गया। सबसे बड़ी बात यह है, हम कहने के लिए कह देते हैं कि ओ बी सी, अल्पसंख्यक और दलित यानी बहुजन समाज सब एक प्लेटफॉर्म पर आ गए हैं, लेकिन क्या ये सच है?
ये वो भीड़ है, ये वह समूह है जो सवर्णों के खिलाफ लड़ने वाले समूह, लेकिन दलित प्रेम नहीं है, बहुजन समाज का प्रेम नहीं है। अगर प्रेम होता तो छत्तीसगढ़ में बहन मायावती और अजीत योगी जी की सरकार होती। अगर प्रेम होता तो मध्य प्रदेश में बहन मायावती जी की सरकार होती, क्योंकि चौवन परसेंट ओ बी सी है मध्य प्रदेश में। हम आपसे सवाल पूछना चाहते हैं, मुकेश सहनी को महागठबंधन में रखा गया बिहार में और जीतन राम मांझी को हाशिए पर डाल दिया गया। क्या महागठबंधन या हमारी राजनीति क्या दलित समाज को आगे आने देती है? हम कहीं न कहीं बहन मायावती को इसलिए सपोर्ट कर देते हैं क्योंकि वो वाकई दलित की नेता है, वो दलितों की बात करती है। और उन्होंने कहा कि मोदी सरकार शायद ही ये दस परसेंट आरक्षण दे, क्योंकि इससे सारी राजनीति खराब हो सकती है, सबकी खराब हो सकती है। तो रही बात ये कि बहुजन समाज कम से कम अब किसी आंदोलन में तो नहीं फंसेगा और कोई ये तो नहीं कहेगा कि तुम आरक्षण के नाम पे आगे बढ़ रहे हो, हमें मिला कुछ नहीं और प्रताड़ना पिछले सत्तर साल से देख रहे हैं, सुन रहे हैं, लोगों की बर्दाश्त कर रहे हैं कि हम आरक्षण वाले हैं। अगर यह आरक्षण मिल जाता है दस परसेंट सवर्णों को, तो कोई कम से कम हमारे बच्चे को यह नहीं कहेगा कि आप आरक्षण वाले हो, क्योंकि हर जाति में जो गरीब होगा वो आरक्षण वाला होगा और जातिगत हमले कुछ न कुछ कम होने की संभावना होगी। रही बात यह कि जो जाति वर्चस्व में होती है वह आरक्षण की मांग करने लग जाती है, कम से कम इसका भी खात्मा होगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि बहुजन समाज को पूरी तरह से समझ में आ जाएगा कि अब जो हमें विकास की बात करेगा वह हमारा नेता होगा, जाति की बात करने वाला हमारा नेता नहीं होगा। और इसी तरह हम आपको आगे तरह तरह की टॉपिक पे बड़ी चर्चाएं लेकर आते रहेंगे। आप बने रहिए bihari sultan channel के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।